है कि हमारे को साल में तीन सौ पैंसठ दिन रोजगार दिया जाए ताकि जो अन्य प्रदेशों में जो दे रही सुविधा वही सुविधा हमारे को दी जाए। जैसे हमारे जो पड़ोसी राज्य हैं, पंजाब है, चंडीगढ़ है, हिमाचल है, दिल्ली है, इनमें जो होमगार्ड के जो जवानों को सुविधा वो सरकार दे रही है, तो HARYANA सरकार होमगार्ड के जवानों को HARYANA में सुविधा क्यों नहीं दे सकती?
पंजाब है, बिल्कुल। जी।
हमारे को तीन सौ पैंसठ दिन का रोजगार चाहिए और कम से कम पुलिस जो पुलिस जवान जो होते हैं उनके बराबर की हमारे को सैलरी चाहिए। ताकि कोई भी जवान अगर आवाज़ उठाता है भ्रष्टाचार की तो उसको अनुशासनहीनता का दर्जा देकर के उसको बाहर निकाल दिया जाता है। पूरे साल के अंदर तीन महीने ड्यूटी मिलती थी, उसके बाद में हम प्राइवेट काम करते थे, दिहाड़ी मजदूरी करते थे। प्राइवेट अगर किसी कंपनी में पाँच सात हज़ार की दस हज़ार की नौकरी करनी पड़ जाए और दोबारा से विभाग की तरफ से कॉल आ जाता है, भाई अभी ये इमरजेंसी आ गई, अभी इलेक्शन आ गया है, अभी ये आपदा आ गई है, यहाँ आग लग गई है, यहाँ बाढ़ आ गई है, तो हमारे को वहाँ कॉल करके वहाँ बुला लिया जाता है।
देश और प्रदेश की ताज़ा खबरों के लिए अभी सब्सक्राइब करें the Ground Network, आपकी आवाज़। नमस्कार, आप देख रहे हैं the Ground Network, मैं हूं आपके साथ विक्रम इंदौरा। आज मैं इस वक्त हांसी में मौजूद हूं। बता दें कि आज हम एक विशेष चर्चा लेके आए हैं और विशेष चर्चा इस बात को लेकर के है कि जो जवान दिन रात ड्यूटी करते हैं, जी हाँ, हम बात कर रहे हैं होमगार्ड की। होमगार्ड जो कि दिन रात पहरेदारी करते हैं, देश की रक्षा करते हैं, लेकिन बहुत ही दुर्भाग्य की बात है कि उन्हें ठीक प्रकार से मानदेय नहीं मिल पाता और न ही उनकी जो ड्यूटी परमानेंट होनी चाहिए वो परमानेंट नहीं है। यानी हम स्पष्ट तौर पे कह सकते हैं कि वो स्थायी नहीं है। तीन महीने के लिए उन्हें एक बार के लिए ड्यूटी लगाया जाता है, बाद में उनको हटा दिया जाता है। यानी हम कहें तो बारह महीने में तीन महीने ड्यूटी रहती है और नौ महीने उनको घर पे रहना पड़ता है। इससे स्पष्ट तौर पे जाहिर हो जाता है कि जो जवान दिन रात इस देश की सेवा में लगा रहता है वो स्थायी नहीं है। ये बहुत ही दुर्भाग्य कहें या हम यूं कहें कि एक बहुत बड़ा भ्रष्टाचार इस देश में हो रहा है। तो इसी विषय को लेकर के हमें ये जानकारी मिली है कि जो होमगार्ड है उनकी एक एसोसिएशन है जिसका नाम है होमगार्ड एसोसिएशन HARYANA। और आज हम होमगार्ड एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष है विकास रंगा, उनसे हम बात करेंगे कि इस विषय को लेकर के स्थायी करवाने के लिए तमाम प्रकार की सुविधा जो उनको होनी चाहिए उनको लागू करवाने के लिए वो किस किस से मिले हैं और उनको किस तरीके का आश्वासन जो है प्रदेश सरकार की ओर से मिला है। तो आप हमारे कैमरे पर देख सकते हो विकास रंगा जी। सबसे पहले रंगा साहब आपका स्वागत है।
नमस्कार जी, स्वागत।
रंगा साहब, आपकी एसोसिएशन पिछले कितने दिनों से काम कर रही है?
देखिए, HARYANA के अंदर तो एसोसिएशन थी नहीं पहले और अदर स्टेट के अंदर एसोसिएशन थी, तो हमने देखा है अंदर अदर स्टेटों के अंदर भाई वो एसोसिएशन है वो संघर्ष कर रही है जवानों के लिए और हमारे से बहुत ज़्यादा आगे भी है, सुविधा को लेकर के भी, ड्यूटी को लेकर के भी।
अच्छा।
लेकिन Haryana प्रदेश के अंदर एक ऐसा बिछड़ा हुआ मतलब Haryana प्रदेश था और पूरे डिस्ट्रिक्ट की तो मैं बात नहीं करूंगा, एक एक डिस्ट्रिक्ट के जवान भी आपस में लोगों को नहीं जानते थे एक दूसरे जवानों को।
जी। जी, जी,
हमने 2018 के अंदर एसोसिएशन का गठन किया था, all India home guard welfare association के साथ हमने मिल करके काम किया, लेकिन कुछ कारणों से हमें हमारे को अलग होना पड़ा, कुछ मतभेद रहे तो हमारे को अलग होना पड़ा।
जी।
हमने पूरे Haryana के अंदर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट वाइज मीटिंग करी है। मीटिंग करने के बाद में पूरे Haryana का एक धरना भी रखा हमने 2018 के अंदर, जिससे हमारी जान पहचान भी बढ़ी है और हमारी सुविधाओं को लेकर के हम सीएम साहब से, अनिल विज से, मंत्री जी से, स्वास्थ्य मंत्री जी से, काफ़ी मंत्री एमएलए जी को अपने गुहार लगा चुके हैं इसके बारे में, और लगातार दो साल से एसोसिएशन संघर्ष कर रही है।
जी।
तो बता दूं मैं आपको, हमने 2019 के अंदर एसोसिएशन ने Haryana homeguard welfare association ने 2019 के अंदर पीएफ का ऑर्डर पास करवाया था।
जी। जी।
ये पीएफ का ऑर्डर है, आप देख भी सकते हैं।
जी।
ये 2019 ये Haryana homeguard welfare association की तरफ से करवाया गया था।
जी।
और इसको लेकर के अभी तक डिपार्टमेंट की तरफ से कोई भी जवाब नहीं आया है।
जी।
सरकार की तरफ से और डिपार्टमेंट पीएफ डिपार्टमेंट की तरफ से यस हो चुकी है, लेकिन सर विभाग की तरफ से अब तक कोई भी जवाब नहीं आया है। उसके उसके अलावा हमने 2020 के अंदर किराए के लिए किराए के लिए ट्रांसपोर्ट विभाग को हमने लेटर डाला था तो उन्होंने भी यस कर दी थी, लेकिन विभाग की कमी रही है आज तक। होमगार्ड विभाग की तरफ से उन उनकी मदद मांगनी थी, मदद लेनी थी, उनकी तरफ से हमारे को कोई मदद नहीं मिली है। ट्रांसपोर्ट की तरफ से लेटर है, ये भी Haryana homeguard welfare association की तरफ से करवाया गया था। इसके बाद भ्रष्टाचार की अगर मैं बात करूँ तो ये पूरा Haryana प्रदेश के अंदर देखने को मिल जाएगा। और एक होमगार्ड विभाग एक ऐसा विभाग है जो जिस पर मतलब भ्रष्टाचार है जो चरम सीमा पर है।
जी।
हमारे कुछ जवान होते हैं जो भी आवाज़ उठाता है भ्रष्टाचार की, कोई भी जवान अगर आवाज़ उठाता है भ्रष्टाचार की तो उसको अनुशासनहीनता का दर्जा दे करके उसको बाहर निकाल दिया जाता है।
जी।
और देखिए आपको मैं कैमरा भी दिखा दे दिखा सकता हूँ, एक मिनट। विभाग अपनी गलती खुद स्वीकार कर रहा है। विभागीय गलती के कारण दो सेवा सेवकों को सेवा मुक्त कर दिया गया। विभाग अपनी गलती मानता है और फिर दोबारा से उनको ज्वाइन करवाता है। और ज्वाइन भी कब करवाता है? जब हमारे जो जवान होते हैं, जो पीड़ित होते हैं, जो शोषित होते हैं, वो लास्ट में क्या करते हैं, अधिकारी, उच्च अधिकारी से गुहार लगाते हैं। जब उनकी बात वहाँ से नहीं बनती है तो न्यायालय में जाते हैं, हाई कोर्ट में जाते हैं। हाई कोर्ट में जाने के बाद में ये साथ मैं दिखाना चाहता हूँ, हाई कोर्ट का जो ये है वहाँ से ऑर्डर वहाँ पर दोबारा से जवान जवानों को ड्यूटी दी जाए।
जी।
तो दोबारा से विभाग दस बीस हज़ार रुपये खर्च करके हाई कोर्ट में दोबारा से विभाग में आते हैं। तो ये भ्रष्टाचार है जो Haryana प्रदेश के अंदर एक होमगार्ड ही एक ऐसा विभाग है जिसके अंदर बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार है।
रंगा साहब, रंगा साहब एक बात और बताइए, जिस तरीके से आप बता रहे हो भी विभाग है वो स्वयं अपनी गलती को स्वीकार कर रहा है और वो कहीं ना कहीं जो गलती है वो ठिकरा आप पर फोड़ रहा है, तो कहीं ना कहीं ये स्पष्ट तौर पे जाहिर हो जाता है भी कहीं ना कहीं एक बड़े पैमाने पर धांधलीबाजी चल रही है।
हमने इसकी जी। जी। जी बिल्कुल।
तो ये आप क्या मानते हो, वास्तव में ये ये चाहते नहीं है क्या भी जो होमगार्ड है वो रेगुलर हो, नियमित हो, तमाम प्रकार की सुविधाएं मिले? क्या होमगार्ड जो है ये डिपार्टमेंट है ये चाहता नहीं है क्या?
ऐसा है सर, हमने काफ़ी मंत्रियों से गुहार लगाई है पहले भी और हमारे को फ़ायदा भी मिला है। हमारा जो मानदेय है पाँच सौ बहत्तर रुपये पर डे है और हम ये चाहते हैं भाई पुलिस के समान हमारा वेतन हो, समान काम और समान वेतन हो।
जी।
हमने हाई कोर्ट में केस भी डाल रखा है जिसका नंबर है सी डब्ल्यू पी तीस पाँच सौ पच्चीस दो हज़ार अठारह।
हाँ। अच्छा जी।
ये हमने रिट भी डाल रखी है दो हज़ार अठारह के अंदर।
हम्म।
और रेगुलर ड्यूटी जो बात है अभी तो लगभग सभी ड्यूटी चल रही है पूरे HARYANA प्रदेश के अंदर, जो क्योंकि कोरोना की महामारी इस देश के अंदर आई हुई है, किसी भी प्रकार की इस देश पर विपदा आए तो हम Haryana homeguard सबसे पहले तैयार रहता है।
जी। जी।
दूसरी बात रही विभाग की भ्रष्टाचार की। भ्रष्टाचार की अगर मैं बात करूँ तो जो अधिकारी होते हैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, ये ड्यूटी नहीं देते हमारे को। ये ड्यूटी जब ही देते हैं जब इनको कुछ पैसे दिए जाते हैं। अगर ड्यूटी नहीं, पैसे नहीं देते तो ये जवानों को तीन तीन महीने छः छः महीने घर रखा जाता है, ड्यूटी नहीं देते तो पैसे लेकर ही इनको ड्यूटी दी जाती है। और जो हमारा मतलब जो सुविधा होनी चाहिए हमारे को, वो सुविधा आज तक हम नहीं मिल पाई है। और दोबारा से हम गृह मंत्री जी से अब तीन या चार तारीख को हम जाएंगे, पूरे HARYANA प्रदेश की जो कमेटी है वो कमेटी दोबारा से अनिल विज के, अनिल विज स्वास्थ्य मंत्री के सामने, गृह मंत्री के सामने दोबारा से फिर हमारी मांगों को उठाएंगे और दोबारा से गुहार लगाएंगे, भाई ये सुविधा होनी चाहिए। दूसरी बात, हमारा पाँच सौ बहत्तर रुपये पर डे है और हमारे महीने के अंदर चार छुट्टी होती है जो पेड रेस्ट बोला जाता है। ये मैं आपको उनका लेटर दिखा सकता हूँ, पेड रेस्ट होता है हमारा चार। लेकिन सुविधाओं की अगर मैं बात करूँ तो टेरिटोरियल आर्मी की आपने सुनी होगी, टीए की जो भर्ती खुली होती है, टेरिटोरियल आर्मी की स्थापना और होमगार्ड की स्थापना एक साथ में हुई थी। लेकिन क्या हुआ, सरकार ने टेरिटोरियल आर्मी को तो सारी सुविधा दे दी आर्मी वाले, लेकिन एक होमगार्ड एक भी ऐसा विभाग है जिनको सारी सुविधाओं से वंचित रखा गया अब तक।
जी।
और लगातार हम इससे प्रयास कर रहे हैं।
जी।
और कुछ जवानों को, जितने भी जवान आवाज़ उठाते हैं आज तक यही रहा है, उनको दोबारा से अनुशासनहीनता का दर्जा निकाल दे करके उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है। दोबारा फिर हमारे जवान जो हाई कोर्ट में जाते हैं वहाँ से न्याय की गुहार लगाते हैं, दोबारा से फिर विभाग में आते हैं और विभाग अपनी गलती स्वीकार कर लेता है।
रंगा साहब, पिछले कितने सालों से संघर्ष कर रहे हो आप?
हम लगभग दो ढाई साल से संघर्ष कर रहे हैं लगातार।
अच्छा रंगा साहब, जिस तरीके से होमगार्ड को तीन महीने ड्यूटी पर रखा जाता है, नौ महीने घर पर रखा जाता है, तो घर पर किन किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है?
जी।
क्योंकि नौ महीने तो आप बेरोजगार हो जाते हो, सिर्फ तीन महीना ही आप ऑन ड्यूटी रहते हो, तो किन किन परेशानियों का सामना आपको दैनिक जीवन में करना पड़ता है?
जी। सर सर इन परेशानियों का मैं आपको खुल करके बता देता हूँ, क्योंकि पहले जो था हमारा सिस्टम दो साल पहले जब हमने आवाज़ नहीं उठाई थी, उससे पहले हमारे को पूरे साल के अंदर तीन महीने ड्यूटी मिलती थी।
जी। हम्म।
उसके बाद में हम प्राइवेट काम करते थे, दिहाड़ी मजदूरी करते थे।
जी।
प्राइवेट अगर किसी कंपनी में पाँच सात हज़ार की, दस हज़ार की नौकरी करनी पड़ जाए और दोबारा से विभाग की तरफ से कॉल आ जाता है, भाई अभी ये इमरजेंसी आ गई, अभी इलेक्शन आ गया है, अभी ये आपदा आ गई है, यहाँ आग लग गई है, यहाँ बाढ़ आ गई है, तो हमारे को वहाँ कॉल करके वहाँ बुला लिया जाता है, हमारे को ड्यूटी दी जाती है। ड्यूटी देने के बाद में क्या पता पाँच दिन की या ड्यूटी आई हमारी सात दिन की आई, उसके बाद में दोबारा से हमारे को कह देते हैं भाई अभी काम नहीं है आपका, अभी आप जाओ। ना तो हम प्राइवेट काम करने के लायक रहे हैं और ना ही इस पे साथ आए रहे हैं। हम बस ये चाहते हैं भाई या तो सरकार हमारे को रेगुलर कर दे या हमारा खात्मा ही कर दे, या हमारा खात्मा ही कर दे इस विभाग का, या हमारे को रेगुलर कर दे, ताकि हमारा जो रेगुलर रोजगार अगर हमारे को मिलेगा तो हम अपने बच्चों को पाल सकेंगे, अपने बच्चों को शिक्षा दे सकेंगे, अपने बच्चों को पाल सकेंगे, घर का पूरा परिवार जो लालन पोषण करना है वो हम कर सकेंगे।
जी।
हमारे ऊपर एक बड़ी जिम्मेदारी है और सदैव ही हम तत्पर रहते हैं देश के लिए।
जी।
आपको देखा होगा इलेक्शन में हमारी अदर स्टेटों में भी ड्यूटी जाती है। कोरोना महामारी में लगा लो पैंतीस सौ ड्यूटी आई है, क्योंकि लोग घरों से बाहर नहीं निकलते थे, लेकिन हम रोडों के बीच में खड़े होकर के ड्यूटी देते हैं।
जी।
कोरोना महामारी में किसी प्रकार की आपदा आ जाए हम सदैव तत्पर तैयार रहते हैं।
जी। तो इस वक्त आपको जो देख रहे हैं ये बात सरकार तक भी पहुंचाने का हम प्रयत्न करेंगे। तो सरकार से क्या मांग करते हैं और आपकी इस एसोसिएशन की आगामी रणनीति क्या रहने वाली है?
सर हम सरकार से बस यही मांग करते हैं कि हमारे को साल में तीन सौ पैंसठ दिन रोजगार दिया जाए, ताकि जो अन्य प्रदेशों में जो दे रही सुविधा वो ही सुविधा हमारे को दी जाए। जैसे हमारे जो पड़ोसी राज्य हैं, पंजाब है, चंडीगढ़ है, हिमाचल है, दिल्ली है, इनमें जो होमगार्ड के जो जवानों को सुविधा वो सरकार दे रही है, तो Haryana सरकार होमगार्ड के जवानों को Haryana में सुविधा क्यों नहीं दे सकती?
पंजाब है, बिल्कुल जी।
हमारे को तीन सौ पैंसठ दिन का रोजगार चाहिए और कम से कम पुलिस जो पुलिस जवान जो होते हैं उनके बराबर की हमारे को सैलरी चाहिए, ताकि हमारा जो निर्माण है, पालन पोषण हमारे को कर सके। और जो पीएफ का ऑर्डर हमने पास करवाया है लगभग डेढ़ साल से, वो हम विभाग से और सरकार से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो हमारा लागू किया जाए। और जो हमारा अगर हमारी डिस्ट्रिक्ट जैसे हिसार डिस्ट्रिक्ट है, हिसार डिस्ट्रिक्ट से कुछ जवानों की ड्यूटी गुड़गांव भी लगी हुई है, और गुड़गांव जब अगर वो जाते हैं जवान ड्यूटी के लिए पाँच सौ बहत्तर रुपये हमारे को पर डे मिलता है, और वो जाते हैं तो उनका किराया भी लगता है बसों के अंदर। तो हम चाहते हैं भाई हमारे को है ना किराया माफ़ हो जाए हमारा।
जी।
भाई हम, हम जब जाते हैं हम ड्यूटी करने के लिए कम से कम हमारा किराया तो ना लगे, जैसे पुलिस जवानों का फ्री होता है तो हमारे को वो सुविधा तो कम से कम हमारे को मिले, क्योंकि हमने एसोसिएशन की तरफ से आ, मांग की थी ट्रांसपोर्ट विभाग से, वहाँ से उन्होंने हमारे डिपार्टमेंट की मदद मांगी, लेकिन डिपार्टमेंट की तरफ से अब तक हमारे को कोई भी मदद नहीं मिली सर।
बिल्कुल। जी।
जी
बहुत बहुत धन्यवाद रंगा साहब।
thank you sir.
ये थे हमारे साथ विकास रंगा, जिन्होंने बताया कि जो एक पुलिस कर्मचारी होता है उनको जो तमाम प्रकार की सुविधाएं मिलती है वो सुविधाएं हमें भी मिले, ताकि इस देश में जो सदैव कोई भी किसी प्रकार की परेशानी आती है, समस्या आती है, जब भी कोई देश पर कोई विपदा आती है तो हम ये स्पष्ट तौर पे कह सकते हैं कि होमगार्ड है वो सबसे आगे खड़ा हुआ नजर आता है। और इस देश की आपत्ति के समय होमगार्ड ही ऐसा एक जवान है जो हर समय इस देश की सेवा में रहता है। इन्होंने कहा कि जो पड़ोसी राज्य है, जैसे हम बात चाहे पंजाब की करें, दिल्ली की करें, वहाँ पर होमगार्ड को तमाम प्रकार की सुविधाएं दी जाती है, वो HARYANA सरकार क्यों नहीं दे रही है? इसके पीछे पीछे बार बार रंगा साहब ने बताया कि किस तरीके से एक बहुत बड़ा जो भ्रष्टाचार है वो हो रहा है और प्रदेश सरकार है इस होमगार्ड के विषय को बड़ी गहनता से ले और इसको समझे और हमारे होमगार्ड जवानों को कम से कम तीन सौ पैंसठ दिन रोजगार है वो मुहैया करवाए, ताकि हमें किसी प्रकार की जो दिहाड़ी है वो मजदूरी है वो न करनी पड़े। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जो पंजाब और दिल्ली में जो सुविधाएं मिलती हैं, साथ के लगते जो राज्य हैं, वो सुविधाएं हमारे होमगार्ड को दी जाए ताकि हमें दिहाड़ी मजदूरी न करनी पड़े, हमारा तीन सौ पैंसठ दिन का रोजगार है वो हमारे को मिलता रहे। इन्होंने स्पष्ट तौर पे बताया कि किस तरीके से भ्रष्टाचार है, बार बार जो हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, उसकी अवमानना जो है की जा रही है। सहयोगी अनूप के साथ मैं विक्रम इंदौरा, हांसी।